फ्रेंड्स सब्स्राइब कीज़े घर संसार वास्तु शास्त्र को और दबाईए इस नोटिफिकेशन बैल को ताकि आप देख सके हमारे वीडियो को सबसे पहले ओम स्री गनिशाय नमहा मा देवी दुर्गा की महिमा प्रमपार है मा शक्ति के अनेको रूप है मा दुर्गा अपने हर रूप में अपने भक्तों की रक्षा करती हैं और उन पर अपनी असेम क्रपा वराय रखती हैं हिंदू धर्म में भी मा दुर्गा को सर्वोच्च स्थान प्राप्त है शायद यही वज़ा है कि जब भी किसी मनुष्य के सामने घोर विपता आन पड़ती है तो जोतिश सबसे पहले मा दुर्गा के स्तोती का ही सुझाओ देते हैं मा दुर्गा के पुजन से सभी प्रपार की परिशान्यों से चुटकारा मिलता है मा की कृपा से कामों में आ रहे सारे विग्न बाधाएं दुर हुजाती है मा शक्ति के अरादना करने वालों के लिए दुर्गा सब्तश्यति का पाट करना त्यंत जरूरी हुता है यूं तो मा शेरा वाली हर वक्त अपने भक्तों पर अपनी कृपा बनाया रहती है लेकिन कहा जाता है कि जुद्ध्यान पुर्वक दुर्गा सत्त शती का पाठ करते हैं उन पर मा विंधेश्वरी अपनी विशेश क्रिपा बरसाती हैं मा दुर्गा की अराधना और उनकी क्रिपा प्राप करने के लिए दुर्गा सत्त शती का पाठ सर्वत्तम है मारकंडे पूरान में ब्रह्म देव ने मनुष्य चाती की रक्षा के लिए परमगुप्त परमुपयोगी और मनुष्य का कल्यानकारी देवी कपच और देवी सुक्त बताया है और कहा है कि जो मनुष्य ने उपायों को करेगा वह इस संसार में सुक्ष भोग कर अंत समय में बैकूंट को जाएगा ब्रह्म देव ने कहा कि जो मनुष्य दुर्गा सप्तश्यती का पाठ करेगा उसे सुक्ष मिलेगा धर्म शास्तनों के अनुसार दुर्गा सप्तश्यती का पाठ करने से पुन्य मिलता है और पाप का नाश होता है लेकिन आशकल के समय में संपुन दुर्गा सप्तश्यती पढ़ने का समय शायद ही किसी के पास हो समय की कमी के चलते सब्त शती के पूरे पाठ को सभी लोग नहीं कर सकते। ऐसे में रोज सुभा मा दुर्गा की विदिवत पूजा अर्चना करके इस मंत्र का जब करने से संपून दुर्गा सब्त शती पढ़ने का फल मिलता है। इस मंत्र को एक शलो की दुर्गा सब्त शत भी कहते हैं मंत्र इस प्रकार है या अम्बा मदू कैटव प्रमथिनी या महिशोन मुलिनी या धुम्रेक्षण चंड मुंड मथिनी या रक्त बिचाशिनी शक्ति शुम्व निशुम्व दैत्य दलिनी या सिद्ध लक्षमी परा साथ दुर्गा नव कोटी विश्व सहीता म पातू विशेश्वरी जब करने की विधी इस प्रकार है सुभा जल्दी नहाकर साप वस्तर पहन कर भगवती दुर्गा के चित्र का विधिवत पूजन करें मादुर्गा के चित्र के सामने आसन लगाकर रुद्राक्ष की माला लेकर इस मंत्र का जब करें प्रति दिन पा जयोतिश शास्त्र की माने तो नित्य दिन इस मंत्र का विधी से जब करने पर निच्छे ही मादुरु का प्रसन्न होती हैं। आपका बड़ी से बड़ा संकट भी बड़ी ही आसानी से टल जाता है। आपकी सबी च्छोएं पलग जपकते ही पूरी हो जाती हैं। आपको बता पूर का आपकी जूली खुश्यों से भर देंगे।